Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं Miscellaneous Exercise of Probability का क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं क्या है। Suppose that 90% of people are right handed. यहाँ पे क्या कहा है, हमने कंसीडर किया है कि 90% पर्सन जो है वो राइट हैंडेड है। What is the probability that at most six of a random sample of ten peoples are right handed? हमने किसकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि आपको टेन पीपल्स कंसीडर करने हैं और उनमें से एट मोस्ट सिक्स, मतलब ज्यादा से ज्यादा सिक्स ही राइट हैंडेड हो, उनकी प्रोबेबिलिटी निकालनी है। तो भाई यहां पे ध्यान से देखो, सबसे पहले हमें क्या दे रखा है, right handed person, right handed person वो कितने हैं, नाइन्टी परसेंट। अब नाइन्टी परसेंट का मतलब क्या हो गया, प्रोबेबिलिटी ऑफ नाइन बाय टेन हो जाएगी, या फिर इसको लिख भी सकते हैं नाइन्टी बाय हंड्रेड करेंगे तो जीरो से जीरो कट गया, नाइन बाय टेन आ गई हमारी probability of a right handed. अब यहां पे लेफ्ट हैंडेड की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, लेफ्ट हैंडेड पर्सन की प्रोबेबिलिटी क्या करो, इसको वन में से सब्ट्रैक्ट कर दो, वन माइनस नाइन बाई टेन, तो टेन माइनस नाइन क्या होगी, वन बाई टेन प्रोबेबिलिटी आ गई हमारी लेफ्ट हैंडेड की। अब टोटल कितने पर्सन में से सिलेक्शन होना है, n is equal to ten person में से। अब उसने क्या कहा है बच्चों कि टेन में से एट मोस्ट सिक्स जो है राइट हैंडेड होने चाहिए। तो यहां पे क्या लिखनी है हमें, probability of at most six are right handed, right handed. अब टोटल प्रोबेबिलिटी क्या होती है हमारी, वन, वन में से seven right handed, eight right handed, nine right handed, ten right handed, इनकी प्रोबेबिलिटी सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो हमारी एट मोस्ट सिक्स की रह जाएगी। ध्यान से सुनो क्या कहा है मैंने, टोटल प्रोबेबिलिटी होती है बच्चों वन, वन में से अगर मैं probability of seven right handed, probability of eight right handed, probability of nine right handed और प्रोबेबिलिटी ऑफ टेन के टेन राइट हैंडेड, इन सब की वैल्यू सब्ट्रैक्ट कर दूं तो किसकी रह जाएगी मेरे पास, probability of at most six right handed की। ऐसे ही तो करते हैं, बस यही काम करना है। तो यहां पे देखो क्या हो गया, one minus probability of seven right handed को मैं क्या लिख सकता हूं, टेन सी सेवन, मतलब टेन में से सेवन राइट हैंडेड हो तो राइट हैंडेड की प्रोबेबिलिटी क्या है हमारी नाइन बाई टेन, तो नाइन बाई टेन की पावर क्या लेंगे हम सेवन, और लेफ्ट हैंडेड क्या है वन बाई टेन की पावर थ्री। ध्यान से समझो, probability of seven right handed, total ten थे, टेन में से सेवन का सिलेक्शन हो गया, सेवन राइट हैंडेड हो गए, तो राइट हैंडेड की प्रोबेबिलिटी नाइन बाई टेन थी तो नाइन बाई टेन की पावर सेवन, कॉम्बिनेशन बना रहे हैं हम। अब सेवन राइट हैंडेड है तो लेफ्ट हैंडेड कितने होंगे, थ्री होंगे, तो वन बाई टेन की पावर थ्री। ऐसे ही प्रोबेबिलिटी ऑफ एट की देख लो, टेन सी एट, टेन में से एट अगर राइट हैंडेड हो तो यहां पे नाइन बाई टेन की पावर क्या लेंगे हम एट, और लेफ्ट हैंडेड कितने हो जाएंगे वन बाई टेन की पावर टू।
प्रोबेबिलिटी ऑफ 9 की आ जाओ, टेन सी नाइन और नाइन बाई टेन की पावर क्या हो जाएगा 9 और वन बाई टेन की पावर क्या हो जाएगा 1। ऐसे ही अगर 10 के 10 राइट हैंडेड हो तो टेन सी टेन, तो नाइन बाई टेन की पावर 10 और वन बाई टेन की पावर क्या हो जाएगा 0। ठीक है भाई, इसको लिखते कैसे हैं देखो ध्यान से, 1 माइनस इन सब के बीच में देखो किसका निशान है, किसका साइन है, सम्मेशन का, तो 1 माइनस सिग्मा। यहां पे आर की वैल्यू कहां से स्टार्ट हो रही है, टेन सी आर, एनसीआर होता है ना फॉर्मूला, तो यहां पे आर की वैल्यू हमारी स्टार्ट हो रही है 7 से और कहां तक जा रही है 10 तक, तो यहां पे कहां तक जाएगी 10 तक। अब वैल्यू देखो कहां कहां वेरी हो रही है, ten C seven, ten C eight, ten C nine, ten C ten, तो यहां पे वैल्यू चेंज हो रही है बेस में, तो इसको क्या लिखेंगे हम, टेन सी आर लिखेंगे। पहले केस में आर की वैल्यू 7 है, दूसरे में 8, फिर तीसरे में 9, चौथे में 10 है, तो टेन सी आर। उसके बाद nine by ten, nine by ten की वैल्यू भी क्या हो रही है ऊपर चेंज, 7 8 9 10, तो यहां पे क्या आ जाएगा मेरे पास, आर आ जाएगा। आर की वैल्यू जो भी यहां पे आएगी वही वैल्यू यहां पे आ रही है। उसके बाद दूसरा केस बच गया वन बाई टेन की पावर क्या है 3 2 1 0, तो इसको क्या लिख दूंगा मैं, टेन माइनस आर लिख दूंगा, ये आंसर हो गया। टेन माइनस आर का मतलब पहले केस में आर की वैल्यू 7 ली है तो टेन माइनस सेवन कितना हो गया, वन बाई टेन की पावर 3 होना चाहिए, तो इसको मैंने इस फॉर्म में राइट डाउन कर दिया। या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं 1 माइनस सिग्मा या फिर समेशन आर इक्वल टू 7 से 10, टेन सी आर, इसको क्या लिख लेंगे 0.9 की पावर आर और यहाँ पे 0.1 की पावर टेन माइनस आर, ये आंसर भी हो सकता है। दोनों के दोनों आंसर क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। कोई दिक्कत लगे आप मुझसे पूछिए, अदरवाइज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you students for watching Nexa Classes video.